नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जामताड़ा में गरजे सीएम हेमंत, कहा कल से बीजेपी के लोग हिंदू मुस्लिम के नाम पर बांटने निकलेंगे। विधानसभा चुनाव का समय आ गया है, कल से भाजपा वाले गांव और पंचायत का भ्रमण करेंगे। ये लोग हिंदू मुस्लिम आदिवासी गैर आदिवासी के नाम पर लोगों को बांटने का काम करेंगे, इनसे सतर्क रहिएगा। यह बातें बुधवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने जामताड़ा जिले के कुडहित प्रखंड के धेनुकडीह मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कही। Hemant Soren ने यह भी कहा है कि बीजेपी वालों के झांसे में आने की जरूरत नहीं है, यह संताल में बंगाल बिहार की बात करेंगे, इसमें फंसने की जरूरत नहीं है। Jharkhand में गरीब गुरबा की सरकार है और बनेगी। बता दें कि मुख्यमंत्री ने बुधवार को जामताड़ा जिले की 101 योजनाओं का शिलान्यास किया। इसकी लागत नौ हज़ार पच्चीस पॉइंट छः चार लाख रुपए है। वहीं तीस हज़ार चार सौ तीन पॉइंट छः चार लाख की एक सौ चौहत्तर योजनाओं का उद्घाटन भी किया है। इस दौरान दो लाख तिरसठ हज़ार सात सौ चौंतीस लाभुकों में तीस हज़ार छः सौ अट्ठाईस लाख की परिसंपत्तियों का वितरण भी किया गया है। 20 से 26 सितंबर तक बीजेपी के परिवर्तन रैली। राज्य में Hemant Soren की सरकार से जनता अब उब चुकी है। लूट और भ्रष्टाचार की पार्टी चल रही है। राज्य में घुसपैठी हावी हो रहे हैं। Jharkhand में परिवर्तन की हवा चल रही है। इसी को लेकर भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन रैली धनबाद प्रमंडल का आगाज 20 सितंबर से होने जा रहा है। यह बातें सर्किट हाउस में भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता विजय चौरसिया ने कही है। उन्होंने कहा है कि धनबाद प्रमंडल की परिवर्तन रैली 20 सितंबर से 26 सितंबर तक चलेगी। इसमें धनबाद गिरिडीह के अलावा बोकारो जिला को भी शामिल किया जा रहा है। 20 सितंबर को इसकी शुरुआत गिरिडीह के Jharkhand धाम से शुरू होगी। Jharkhand धाम में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसकी शुरुआत करेंगे। प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी रहेंगे। मौके पर जिला अध्यक्ष श्रवण राय भी मौजूद थे। बता दें, चौरसिया ने बताया है कि 20 से 26 सितंबर तक इस रैली में कई बड़े आयोजन किए जाएंगे। 50 से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता इसमें शामिल होंगे। आदिवासियों के उत्थान पर मोदी सरकार करेगी उनासी हजार करोड़ खर्च। पीएम नरेंद्र मोदी ने आदिवासियों के उत्थान के लिए बड़ा कदम उठाया है। कैबिनेट की बैठक में प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान को मंजूरी दे दी गई है। आदिवासी बहुल गांवों के विकास के लिए बड़ा पैकेज का ऐलान किया गया है। दरअसल पीएम मोदी की अध्यक्षता में हुई बैठक में फैसला लिया गया है कि जनजातीय समुदायों की सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए उनासी हज़ार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इस योजना से Jharkhand के आदिवासी समुदायों को भी बड़ा फायदा होगा और उनके जीवन में खासा फर्क पड़ेगा। बता दें, केंद्र सरकार ने 2024-25 के बजट भाषण में इस योजना की घोषणा की थी। इस योजना के माध्यम से करीब तिरसठ हजार गांवों के विकास का ब्लूप्रिंट तैयार किया जाएगा और कुल पाँच करोड़ से अधिक आदिवासियों को योजना का लाभ मिलेगा। इसमें तीस राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के जनजातीय बहुल पाँच सौ उनचास जिले और सत्ताईस सौ चालीस ब्लॉक के गांव शामिल होंगे।
वन नेशन वन इलेक्शन पर जेएमएम ने बीजेपी को घेरा। पीएम मोदी के नेतृत्व में केंद्रीय कैबिनेट ने वन नेशन वन इलेक्शन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। केंद्र सरकार ने ऐलान किया है कि वह संसद के शीतकालीन सत्र में पेश करेगी। इस ऐलान के बाद विपक्षी पार्टी ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है। झामुमो प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि देश एक संघीय ढांचे से चलता है। उन्होंने कहा है कि इस तरह के कानून देश को साम्राज्यवाद सोच की ओर ले जा रहा है। बीजेपी मनुवादी सोच वाली पार्टी है और उसकी पार्टी में लोकतंत्र नहीं है। वन नेशन वन इलेक्शन का कानून न ही संभव है, न ही व्यवहारिक है। भारत में त्रिस्तरीय चुनाव होते हैं। सुप्रियो ने कहा है कि यह फैसला चुनाव को देखते हुए जल्दबाजी में लिया गया। यह एक चुनावी जुमला है। वन नेशन वन इलेक्शन के कैबिनेट से पारित होने के बाद विपक्ष लगातार हमलावर हो गया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि one nation one election practical नहीं है, यह देश में चलने वाला नहीं है। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले धनबाद पुलिस की हाई लेवल मीटिंग। आगामी Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर इंटर स्टेट बॉर्डर सीलिंग एवं विधि व्यवस्था को लेकर बुधवार को बैठक हुई। धनबाद पुलिस मुख्यालय के सभागार में उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता सिटी एसपी अजीत कुमार ने की है। बता दें, Jharkhand और पश्चिम बंगाल के चार जिलों के पुलिस पदाधिकारियों ने बॉर्डर पर विशेष चौकसी बरतने और अपराधियों पर कड़ी नजर रखने की रणनीति बनाई है। सीमावर्ती इलाकों में पड़ने वाले बूथों पर विशेष चौकसी बरतने, चौकनाका पर विशेष चेकिंग अभियान चलाने, बॉर्डर वाले क्षेत्रों में संयुक्त रूप से जांच अभियान चलाने की भी रणनीति पर चर्चा की गई। मतदान के अड़तालीस घंटे पूर्व चुनाव क्षेत्र में बाहरी मतदाता, पार्टी कार्यकर्ताओं और बाहरी नेता को क्षेत्र से बाहर रखने के साथ बॉर्डर सील करने का निर्णय लिया गया है। भादो पूर्णिमा पर बासुकीनाथ में भक्तों की भीड़ उमड़ी। भादो पूर्णिमा के अवसर पर बाबा फौजदारीनाथ दरबार में श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रही। सुबह से ही जलार्पण का जो सिलसिला शुरू हुआ वह शाम तक चलते रहा। बता दें, मंदिर प्रबंधन के अनुसार पचपन हजार शिव भक्तों ने भोलेनाथ पर जलार्पण किया है। भक्तों ने बाबा फौजदारी नाथ की पूजा कर सुख समृद्धि की कामना की। इस अवसर पर दिन भर मंदिर प्रांगण में शंख, ध्वनि, घंट की आवाज से मंदिर परिसर गूंजमय रहा। वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ पंडितों के द्वारा षोडशोपचार विधि से पूजा अर्चना की गई। भक्तों ने स्पर्श पूजा पर भगवान भोलेनाथ से सुख समृद्धि की कामना की है। सोन नदी में फंसे Jharkhand के 20 किसान सुरक्षित निकले बाहर। पलामू के हुसैनाबाद थाना क्षेत्र अंतर्गत देवरी ओपी क्षेत्र के देवरी कला गांव के पास स्थित सोन नदी में जल स्तर अचानक बढ़ने के कारण गांव के करीब 20 लोग टीले पर फंस गए। सूचना मिलने के बाद जिला प्रशासन की टीम ने टीलों पर फंसे हुए लोगों को सफल रेस्क्यू कर सभी को सुरक्षित बाहर निकाल लिया है। बताया जा रहा है कि जिले के हुसैनाबाद थाना क्षेत्र के देवरी कला गांव के समीप सोन नदी में अचानक बाढ़ का पानी काफी बढ़ जाने की वजह से गांव के लगभग 20 लोग टीले पर फंस गए हैं। इनमें कई महिलाएं भी शामिल हैं। लगातार हो रही बारिश और आंधी तूफान ने स्थिति को और गंभीर बना दिया। फंसे हुए लोगों ने एक महिला पूनम देवी ने मोबाइल से जानकारी दी और वे लोग अपनी खेती की निगरानी के लिए टीले पर गए हुए थे।
Jharkhand की बेहतर शिक्षा में निजी विद्यालयों का रोल मंत्री। Private school and children welfare association की ओर से बुधवार को बारहवें शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन एसडीसी सभागार में राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद श्यामल अहमद की अध्यक्षता में किया गया। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने उद्घाटन किया। वहीं अन्य अतिथियों ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम को आगे बढ़ाया। कार्यक्रम में Jharkhand के 24 जिलों के करीब 50 से ज़्यादा स्कूलों के 890 शिक्षकों को शिक्षा और समाज में उनके योगदान के लिए सम्मानित किया गया। मौके पर सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि निजी विद्यालयों के उत्कृष्ट कार्य भुलाए नहीं जा सकते। उन्होंने कहा है कि निजी विद्यालयों की जो समस्याएं हैं उन्हें दूर किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि आज जो Jharkhand की शिक्षा बेहतर है उसमें निजी विद्यालयों का भी रोल अहम है। उन्होंने कहा है कि पासपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद श्यामल अहमद ने बिहार Jharkhand के निजी विद्यालयों का एक मजबूत संगठन बनाया है जो सराहनीय है और उनके माध्यम से विद्यालय में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दी जा रही है। मैथन डैम के फाटक खोलने से नदी किनारों घरों में घुसा पानी। लगातार बारिश में मैथन डैम से काफ़ी मात्रा में पानी छोड़े जाने से चिरकुंडा नगर परिषद क्षेत्र के नदी किनारे स्थित कादिर मोहल्ला के कई घरों में नदी का पानी घुस गया है। वहीं चिरकुंडा में नया बराकर सड़क पुल का निर्माण कर रही कंस्ट्रक्शन कंपनी का लाखों रुपए का सामान पानी में डूबकर बर्बाद हो गया। कंपनी के लोगों ने बताया है कि अचानक बराकर नदी का प्रवाह इतना तेज हो गया कि नदी के किनारे स्थित कंपनी के प्लांट में पानी घुस गया। क्रेन, सीमेंट लदा ट्रक व बड़ा जनरेटर पानी में डूब गया है। गोदाम में भी रखे सीमेंट, डीजल व अन्य सामान बर्बाद हो रहे हैं। सीएम हेमंत के खिलाफ एफआईआर की मांग। Jharkhand हाईकोर्ट ने बुधवार को खान मंत्री रहते कथित तौर पर अपने करीबियों और औद्योगिक क्षेत्र में जमीन उपलब्ध कराने के मामले में राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। अदालत ने मुख्यमंत्री Hemant Soren और उनके परिवार के खिलाफ प्राथमिकी शुरू करने की मांग वाली याचिका पर जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। अदालत ने Jharkhand सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए चार हफ्ते की मोहलत दी है। अदालत ने सरकार से यह भी बताने को कहा है कि प्रार्थी सुनील महतो के प्राथमिकी दर्ज करने के आवेदन पर क्या कार्रवाई की गई। प्रार्थी ने एसीबी में Hemant Soren पर नियमों का उल्लंघन करने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज करने के लिए आवेदन दिया है। राजनीतिक गिद्धों को गुजरात के समुद्र में फेंकने की जरूरत, मुख्यमंत्री Hemant Soren. Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को भारतीय जनता पार्टी पर देश भर में सांप्रदायिक तनाव को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है और कहा है कि राज्य के कुछ हिस्सों को लेकर अलग राज्य बनाने की चाहत रखने वाले राजनीतिक गिद्धों को गुजरात के समुद्र में फेंकने का समय आ गया है। Jharkhand चुनाव के लिए भाजपा प्रभारी और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा का नाम लिए बिना सोरेन ने उन्हें आयातित नेता करार दिया और आरोप लगाया है कि वह राज्य के सामाजिक ताने बाने को नष्ट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। सोरेन ने जामताड़ा में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा, भाजपा के ये राजनीतिक गिद्ध अब संथाल परगना और बिहार तथा बंगाल के कुछ हिस्सों को मिलाकर एक अलग राज्य बनाना चाहते हैं।
ऐसे लोगों को बोरी में भरकर गुजरात के समुद्र में फेंक देना चाहिए। एक तरफ पूंजीपतियों का समूह है तो दूसरी तरफ गरीब, उनकी साजिशों का मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। प्रशासन की अनुमति पर तीन दिन बाद पूजा पंडाल निर्माण शुरू। पुराने विधानसभा मैदान में बन रहे दुर्गा पूजा पंडाल को लेकर खड़े हुए विवाद के बाद बुधवार से निर्माण कार्य तीन दिन बाद फिर से शुरू कर दिया गया है। रांची जिला प्रशासन की अनुमति के बाद इस कार्य को शुरू किया गया। बता दें, श्री राम लला पूजा समिति द्वारा बनाए जा रहे पंडाल के स्तंभ, शिखर समेत अन्य डिजाइन के निर्माण को तेजी से पूरा करने के लिए कार्य किया जा रहा है। रांची सदर के एसडीओ उत्कर्ष कुमार की ओर से पूजा की अनुमति दी गई है। पूजा समिति के पदाधिकारी ने मंगलवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren से उनके आवासीय कार्यालय में मुलाकात कर महोत्सव में शामिल होने का भी आमंत्रण दिया था। इसके बाद समिति के प्रतिनिधि सदर एसडीओ से मिले। कमेटी के अध्यक्ष अशोक चौधरी के नेतृत्व में मिलने गई टीम ने एसडीओ को आयोजन की पूरी जानकारी दी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 20 सितंबर को। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 20 सितंबर को बुलाई गई है। cm Hemant Soren की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक शाम चार बजे से होगी। प्रोजेक्ट भवन में आयोजित बैठक में Hemant Soren सरकार जनहित में कई अहम फैसला लेगी। बता दें, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा सूचित किया गया है कि Jharkhand कैबिनेट की बैठक 20 सितंबर की शाम चार बजे से होगी। Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में बैठक आयोजित की जाएगी। Jharkhand कैबिनेट की पिछली बैठक में 6 सितंबर को बुलाई गई थी, जिसमें प्रोजेक्ट भवन में cm Hemant Soren की अध्यक्षता में मुख्यमंत्री ट्रांसजेंडर पेंशन योजना समेत तिरसठ प्रस्तावों पर कैबिनेट ने मुहर लगाई थी। राष्ट्रपति का Jharkhand दौरा उन्नीस को तीन लेयर होगी सुरक्षा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand के दो दिवसीय दौरे पर 19 सितंबर रांची आने की सूचना है। इसे लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, जिसमें छह आईपीएस सहित 2000 जवानों की तैनाती की गई है। राष्ट्रपति के कार्यक्रम को लेकर रांची शहर की यातायात व्यवस्था में भी बदलाव किया गया है। उन्नीस सितंबर रांची में शाम पाँच बजे से रात साढ़े आठ बजे तक सभी बड़ी छोटी मालवाहक वाहनों, बसों, सवारी वाहनों का प्रवेश और परिचालन वर्जित रहेगा। वहीं राष्ट्रपति 20 सितंबर को रांची के नामकुम स्थित Indian Council of Agriculture Research के कार्यक्रम में शामिल होंगी। राष्ट्रपति का काफिला जिस मार्ग से गुजरेगा वहां पर तीन लेयर की सुरक्षा रहेगी। बता दें, राष्ट्रपति की सुरक्षा में छह आईपीएस के अलावा 10 डीएसपी, 25 इंस्पेक्टर, 20 दरोगा और 2000 से अधिक अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है। रेलवे ट्रैक पर गिरी चट्टान, वंदे भारत का रूट बदला। Jharkhand में लगातार हो रही बारिश के कारण मंगलवार को सिधवार सांकी रेलखंड के बीच टनल नंबर दो के पास ऊपर से एक बड़ी चट्टान रेलवे ट्रैक पर अचानक आ गिरी। इस दौरान सांकी से बरकाकाना लौट रहा इंजन इसकी चपेट में आ गया।
चट्टान इंजन के आगे वाले हिस्से के नीचे फंसकर काफी दूर घसीटता हुई टनल के अंदर चली गई। हालाँकि राहत की बात यह रही कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। जानकारी के अनुसार सिधवा साकी रेलखंड में टनल नंबर दो के पास साकी स्टेशन से बरकाकाना आ रहा इंजन जैसे ही टनल के पास पहुँचा, इसी दौरान पहाड़ से एक चट्टान ऊपर से ट्रैक पर आ गिरी और इंजन के नीचे दोनों पहिए के बीच में फंस गया। कोल्हान में जेएमएम की बड़ी बैठक, बीजेपी को दिया झटका। स्थानीय टाउन हॉल में झामो का जिला स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे, सरकार के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ, जल संसाधन मंत्री रामदास सोरेन, सांसद जोबा मांझी, खरसावां विधायक दशरथ गगराई उपस्थित थे। कार्यक्रम में जिला से काफी संख्या में झामो के कार्यकर्ता शामिल हुए। बता दें, सरकार के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ ने कहा है कि राज्य की हेमंत सरकार जनहित में कई योजनाओं का संचालन कर रही है। कार्यकर्ता और पार्टी के पदाधिकारी उन योजनाओं को जन जन तक पहुँचाने का काम करें। उन्होंने कहा है कि झामुमो सरकार गरीबों की सरकार है, इसलिए गरीबों के हित को देखते हुए योजनाएँ संचालित कर रही है। सरकार द्वारा बिजली बिल भी माफ किया जा रहा है। लातेहार से पाँच लाख का इनामी उग्रवादी गिरफ्तार। लातेहार पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। पुलिस ने जेजेएमपी संगठन के पाँच लाख रुपए के इनामी कमांडर शिवराज सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस मुख्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में अनुमंडलीय पुलिस पदाधिकारी अरविंद कुमार ने बताया है कि शिवराज सिंह पिता केशवरी सिंह कई जघन्य कांडों का वांछित है। पुलिस अधीक्षक कुमार गौरव को सूचना मिली थी कि वह अपने दस्ते के साथ लातेहार क्षेत्र में एक्टिव है। सत्रह सितंबर को पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली कि सब जोनल कमांडर शिवराज सिंह को ग्राम दुबियाडीह के फुटबॉल ग्राउंड में फुटबॉल का मैच देखते हुए देखा गया। सूचना मिलने के बाद सत्यापन एवं कार्रवाई के लिए अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी लातेहार अरविंद कुमार के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया। Jharkhand में दो दिनों तक चलेगा आरजेडी का कार्यकर्ता सम्मेलन। राष्ट्रीय जनता दल Jharkhand का कार्यकर्ता सम्मेलन 28 सितंबर को चतरा व 29 सितंबर को पलामू में होगा। इस कार्यकर्ता सम्मेलन में मुख्य अतिथि के रूप में राजद Jharkhand के प्रभारी राष्ट्रीय महासचिव जयप्रकाश नारायण यादव, राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी, राष्ट्रीय महासचिव भोला यादव, पूर्व मंत्री सुरेंद्र प्रसाद आदि उपस्थित रहेंगे। बता दें, विधानसभा चुनाव को देखते हुए राजद ने Jharkhand में अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंह यादव ने सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं से आग्रह किया है कि वे तन मन धन से इस अभियान में जुट जाए। उन्होंने कहा है कि अब भी सभी अपने अपने क्षेत्र में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव व युवाओं की आवाज़ तेजस्वी यादव के संदेश व नीति का प्रचार प्रसार करें।
सरायकेला में भारी बारिश से नहर में उफान। राजनगर प्रखंड क्षेत्र में भारी बारिश से नदी, नाले और तालाब उफान पर है। भारी बारिश के कारण ईचा खरकाई डैम का मुख्य नहर लबालब हो गया है। मंगलवार को राजनगर के श्यामनगर फर्मा के पास ईचा डैम का दाई मुख्य नहर का पानी उफानते हुए ब्रांच कैनल में चला गया। यहाँ लोहे की गेट की जगह मिट्टी मोरम से शाखा नहर को बंद रखा गया था, जो तेज पानी के बहाव से टूट गया और मुख्य नहर में भरा सारा पानी तेज धार के साथ शाखा नहर में बहते हुए राजनगर, उराव बस्ती और मुड़ियापाड़ा के साहू कॉलोनी के कई घरों तक पहुँच गया। जब मौसम बिल्कुल साफ था, बारिश भी नहीं हो रही थी, ऐसे समय में अचानक तेज पानी का धार नहर से उफान मारते हुए घरों में घुसने लगा। प्रसव के लिए पहुँची प्रसूता की नर्सिंग होम में मौत। दुमका के बागानपाड़ा रोड में संचालित एक प्राइवेट नर्सिंग होम में मंगलवार की सुबह प्रसूता की मौत हो गई है। परिजनों ने नर्सिंग होम के संचालक पर इलाज में लापरवाही करने का आरोप लगाया है। मृतका बहाटी सोरेन जामा थाना क्षेत्र के निश्चितपुर गाँव की रहने वाली थी। जानकारी के मुताबिक मंगलवार की सुबह प्रसव पीड़ा से तड़प रही प्रसूता को फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहाँ से परिजन प्रसूता को बेहतर इलाज के लिए नर्सिंग होम ले गए, जहाँ इलाज के दौरान प्रसूता की मौत हो गई है। हजारीबाग में दीवार गिरने से बच्चे की मौत। हजारीबाग जिले के चुरचू प्रखंड के इंदिरा पंचायत में एक 10 साल के बच्चे की मौत दीवार गिरने से नीचे दबकर हुई है, जबकि दो अन्य बच्चियाँ घायल हो गई। मृतक बच्चे का नाम अर्जुन रजवार है, वह लड़का बसाडीह गाँव का रहने वाला है। घायल दोनों बच्चियाँ का दायां पैर टूट गया है, जिसका इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। जानकारी के अनुसार 17 सितंबर की सुबह लगभग 10 बजे बड़का बसाडीह में दीवार के सामने एक बच्चा अंकुश रजवार और दो बच्ची जानी कुमारी और जानवी कुमारी खेल रही थी। इसी दौरान अचानक दीवार गिर गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.